Class 10th Employability Skills code है 402 और Unit 5 देख रहे हैं Green Skills Sustainable Development सतत विक्रास की प्रक्रिया अब ये क्या होता है जो Environment है यानि की परियावरण परियावरण में सब कुछ डाल दीजे आप चाहे पेड हो पौधे हो आदमी हो इनसान हो जो दिखते हैं जो नहीं दिखते हैं वो सारे के सारी हमारे जिंदगी को कही न कहीं effect करते हैं जितनी भी परियावरण की चीजे हैं अब ये देखें कि हम लोग city में रहते हैं शेहर में रहते हैं तो हमको खाना कहां से मिलता है, सिटी में तो कोई अगरिकल्चर होता नहीं है, कोई पैदावार तो होती नहीं है, तो कहां से मिलता है, ये सब आता है आसपास के गाउं से, यानि कि अगर आपकी ये सिटी है, तो यहां जो गाउं होगा, यहां गाउं होगा, वहां से आपको ये खाद्य पदार्त या सामान आता है उसी से आपका पेट पलता है और सबसे बड़ी बात ये स्विलेजिस में क्या होगा अगर हम शहर से दूर चले जाएं तो आपको गाउं दिखने लगते हैं तो गाउं में आपको जंगल मिलेंगे वहाँ पर ग्रास लैंड है ग्रास लैंड का मतलब ये होता है एक बहुत बड़ा पैज यहाँ पर किवल घास ही घास होगी नदिया होगी अगर आप बीच एरिया में रहते हैं या समुदरी इलाके में रहते हैं तो आपको समुदरी या कहेंगे sea shore मिलेगा, beaches मिलेंगे और इसके लावा बहुत सारे resources, resources यानि की संसाधन जैसे पानी हो गया fuel, wood, लकडी जिसको हम जला के उसका इंधन का इस्तमाल करेंगे fodder, जानवरों को खाने के लिए जानवर जो खाते हैं अब हम इन natural resources का natural resources का मतलब होता है वो प्रकृतिक संसाधन जो हमें nature देती है, जो हमें nature देती है, यानि प्रकृति देती हमको कुछ नहीं करना पड़ता, वो अपने आप देती है, तो इसका मतलब जितना भी हमारे आसपास है, अगर economic development, यानि जेब में पैसा बढ़ाने की जो प्रक्रिया है, चाए वो सरकार बढ़ा रही हो, चाए वो कोई industrialist बढ़ा रहा हो, चाए आप बढ़ा रहे हो economic development का मतलब होता है economy मतलब जहां से, जहां पैसा involved है development का मतलब उसका विकास तो जहां तक हम economy का विकास कहते हैं, या ऐसी चीज़ कहते हैं जिसमें बहुत सारा money involved हो, एक चक्र है इसका, तो इसमें क्या होता है कि environmental pollution बढ़ जाता है, जो इसकी हम बात करें यह environment हो गया, यह environment हो गया इसमें pollution बढ़ रहा है, इसका production बढ़ रहा है जैसे, अगर आपको बहुत जल्दी एक crop चाहिए तो आप कहते हैं, हम hybrid crop यूज़ करते हैं, फटाफट crop, या फटाफट कुछ पैदावार हो जाती है, कीडों के लिए आप pesticide यूज़ करते हैं, pesticide यह हो गया, इसके लाब आप उर्वरता बढ़ाने के लिए, जमीन की, मिट्टी की fertilizers यूज़ करते हैं, जैसे पहले खाद बगर यूज़ किया करते थे, तो यह बहुत अच्छा है, पैदावार तो बड़ी जबरदस हो रही है, लेकिन problem यह है, कि इससे environmental degradation हो रहा है, पर्यावरन का हरास हो रहा है, हरास मतलब होता है, इसकी हानी हो रही है, degradation मतलब खराव होना, अगर इस graph को देखें, तो ऐसे यहाँ पर अगर सही मिट्टी है या सही पर्यावरन है, तो वो गिरता चला जा रहा है, तो हमको आज एक योजना बनानी होगी, प्लान करना होगा, कि ये जितने भी संसादन है, प्रक्रितिक संसादन, उसको हम कैसे उप्योग करें, क्योंकि ये इस तरीके का अगर हम माहल रहेगा, तो सब चीज़े खतम हो जाएंगे, हम खुद खतम हो जाएंगे, तो हमको तो हम यह नहीं चाहते हमारे भी बच्चे हैं, उनके भी बच्चे पर्यावन और सारे चीज़ें जो प्रक्रिती हमें देती है, वो उसने मिल पाएगी, और वो एक अच्छे परियावरन पे जी पाएंगे बात आती है यहाँ पर sustainable development की यानि कि सतत विकास की प्रक्रिया क्या हम पेड़ों को काट रहे हैं जी बिलकुल हाँ काट रहे हैं लेकिन क्या हम पेड़ लगा रहे हैं शायद नहीं we don't care, हमें interest ही नहीं है पेड़ क्यों लगाएंगे हम क्या हम पानी के जितने भी संसादन है चाहे वो river हो नदी हो, pond हो, lake हो तलाब हो, जहां भी पानी है क्या हम पानी बचा रहे हैं पानी use तो हम कर रहे हैं कोई दिक्कत थे हम car धो रहे हैं हम water splash खेल रहे हैं हम fun valley कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे है लेकिन क्या हम पानी को जो गंदा कर रहे हैं उसके बारे में सोचते हैं क्या हम water pollution के बारे में सोच रहे हैं तो ये हम अगर tree नहीं लगाएंगे तो क्या होगा, अगर हम ये चीजें करते रहेंगे और उसके बार में सोचे नहीं रहेंगे तो क्या होगा लकडी और पेट्रोल इसका तो हम यूज करते ही करते हैं अब यह वो लकडी और अगर पेट्रोल का आप यूज करेंगे तो वो pollution create करेगा, carbon dioxide करेगा, carbon monoxide करेगा सल्uir डियोकसाइड करेगा तो बहुत सारी चीजे इसमें ऐसी पैदा होती है जो आपको बहुत नुकसान करें क्या हम clean energy का इस्तमाल कर सकते हैं जैसे sun हो गया, sun energy हो गई, wind energy हो गई, geothermal energy हो गई, क्या इसके इस्तमाल कर रहे हैं मतलब हम जो ले रहे हैं अपनी मदर अर्थ से, क्या उसको वापिस दे रहे हैं? क्या हम यह सोच रहे हैं कि जो फ्यूचर जनरेशन है आगे कि जो हमारी जनरेशन है, हमारे बच्चे हैं, क्या वो जिन्दा रहे पाएंगे? क्या वो जीवित रहे पाएंगे? याने हम आज हवा, पानी और मिट्टी इसका इस्तमाल तो कर रहे हैं तो अगर हमने इसको उस हालत में छोड़ दिया कि जो आगे की जिनरेशन हमारे बच्चे और उनके बच्चे या पुरे विश्व में जो आज की बच्चे हैं वो जब जीएंगे, जब ग्रेटा थनबर्ग ने एक बात कही थी, कि हाउ डेरी हो, एक लाइन उनके बड़ी फेमस हो गई थी हो और उनके सीधा जो आज कल के हुक्मरानों हैं, उनके सीधा हमला किया था कि तुम होते कौन हो कि हमारे पुरे संसाथन को खराब करो और हमें आगे जीने के लिए पदरा सुला साल की है वो लड़की, चौदा साल की शायदा भी पंदरा की हो गई है तो बहुत ही छोटी बच्ची है वो, उसने जान लिया कि भाई आगे हमारी जिंदगी का क्या होगा तो हम ये आज के जो इमिजिने डिवलेप्मेंट है, आज जो डिवलेप्मेंट हो जा उसी के बारे में सोच रहे है खोड़ो न, किसके बारे में क्या सोच न, अमरने दो, जाने दो, अपनी जिनदगी चल रही है। मैं आज की आपकी सारी जरूरत पुरी हो जाए लेकिन आगे की जो बच्चे या आगे की जो generation आने वाली है लोग आने वाले हैं बच्चे आने वाले हैं उनके साथ compromise ना हो उनके नतलब यह जो जितने भी हम development कर रहे हैं ऐसा development ना हो जो उनको नुक्सान पहुंचाए यहने आप economic growth करें कोई नहीं कह रहा है कि आप आगे ना बढ़े आपके पास cycle है, करकार हो, फिर भवाई जाज हो, flight हो कोई दिक्कत नहीं है, हर आदमी यहीं चाहता है लेकिन आप आज के environment के बारे में भी तो सोचें जो social well-being है, लोग, बच्चे, जो आगे आने वाले है उनके लिए आप कुछ बचाएंगे ही नहीं, सब खा जाएंगे, सब खतम कर देंगे तो बिचारें वो कैसे जिएंगे, इसे ही हम sustainable development कहते हैं बस एक चीज़ है, आज वो करें, जो आगे के generation को भी वो चीज़ें मिल सके अगर आपके पास 100 है, तो 90 मत खर्च करिए, 10 खर्च करिए ताकि इनको 90 मिले पिर यह आगे 80 दे दे, इस तरीके से जिन्दगी चलते रहे जब तक कि कोई और technology नहीं आती कोई और तरीका नहीं आता है, जिससे हम energy resources का इस्तेमाल कर सके तो सतत विकास की प्रक्रिया या sustainable development, इसका importance क्या है, क्यों हम इसके बारे में बात करते हैं, इसकी इतना महत्व क्या है, तो economic development का मतलब यह है, कि हम ऐसा विकास कर रहे हैं, अब समझते हैं, अर्थव्यस्था, तो ऐसी अर्थव्यस्था का विकास, इस तरीके का विकास, जिसमें हम सारे resources, संसादन, संसादन, कुछ भी हो सकते हैं, खनी संसादन है, पानी है, हवा है, जो भी आप देखते हैं, पृत्वी हमें पैदा करके देती हैं, और जिसका हम उपभोग करते हैं, वो ही हमारे resources कहलाते हैं, तो हम क्या करें हैं, कि उनको बहुत तेजी से, quickly, हम अगर use ना कर हैं, आगे के future generation के लिए बचाएं, अगर नहीं बचाते हैं, तो environmental problems होंगी, यानि परियावरनी ये अर्थ विवस्था कहों तो जाद अच्छा रहेगा, वो खराब हो जाएगी, आज भी आप देख रहे हैं, बिन बादल बरसात हो रही है, बिन ऐसे जगट बर्व गिर रह है, water rise हो रहा है, carbon dioxide बढ़ते चला जा रहा है, तो जो चीज़ आज हो रही है, वो आप सोचिए, imagine करिए कि आज आगे के 10 साल में क्या होने वाला है, आगे के 50 साल में क्या होने वाला है, तो जो population बढ़ती चली जा रही है, ज़रूरी, लेकि population बढ़ना कोई खराब बात नह है, जितने population बढ़े हैं, उतने जादा लोग काम करने के लिए होंगे, आपके देश को आगे चलाने के लिए होंगे, इंडिया और चाइना में ऐसे ही है, लेकिन अगर population इतनी जादा बढ़ जाए, और तनका इतनी जादा बढ़ जाए, कि सारे जो goods हैं, सामान हैं, उनका consumption शुरू हो जाए, मतलब हर natural resources को लोग use करना शुरू करते हैं, क्योंकि natural resources बनने में, आप सोच लिए, पेटरॉल बनने में कितना समय लगता है, लाखों साल लगते हैं, डीजल बनने में कितना साल लगता है, लाखों साल लगते हैं, क्योंकि यह सब crude oil से आता है, crude oil जो होता जिसे हम खनीज तेल कहते है उसको बनने में कितना समय लग जाता है लाखों साल लग जाते है तो अगर आप यूज़ करते हैं आप कहेंगे यह तो प्रक्रिटी देती है लेकिन आज देती है ना उसके वाद मिलियन साल बाल देगी फिर क्या होगा आपके बच्चे क्या खाएंगे आपके बच्चे क्या यूज़ करेंगे जमीन आप खराब कर देंगे जमीन की उर्वरता आने में हजारों साल लग जाते है तो आज जब हमारे पास बहुत अच्छा पैसा हो गया पॉपलिशन बढ़ रही है तो जो कंजम्शन आफ गुड्स है खासा पैस देखिए जो समान का इस्तमाल हो रहा है हम बस समान का इस्तमाल करते हैं कच्रा फेक देते हैं तो इससे क्या हो रहा है कि हम जब लोग बढ़ेंगे, इंकम बढ़ेंगी तो लोग वो भी होंगे जो प्रोड्यूस करेंगे इसको, तो जो जब भी production होता है, natural resources का उपयोग तो होता है, मन लीजए कि अगर आपको कोई सामा चाहिए, तो एक company बनाएगी, company बनाएगी तो वो natural resources का यूज़ करेगी, natural resources का यूज़ कर रही है इसका मतलब natural resources ये भी खतम कर रही है और आप भी इसका उप्वोग कर रहे हैं, है ना तो society को समाज को सोचना पड़ेगा, इसको change होना पड़ेगा, इसको अपने आप में परिवर्तन लाना पड़ेगा कि जो हमारी development strategy है, जो हमारी विकास की सोच है, प्रक्रिया है वो ऐसी ना हो कि वो हमारे परियावारण को नुकसान पहुँचा दे destroy कर दे, खतम कर दे ये कैसे हो सकता है? जब आप एक खुद एक समझदार आदनी बरे individual practice से आएगा, ये कोई ऐसा नहीं कि कोई गुरूप खड़ा हो गया कि आरे कि जंगल जो है, वो कटने नी चाहिए ऐसी तो होता है, कि बहुत गुरूप आजाता है, लेकिन ये जो लोग है ये समझदार लोग है, ये खड़े हुए अब बहुणा साहब है, आपको याद होगा कि जिन्हों चिप को अंदलन शुरू किया था अब उनकी अभी भी पिछले साल डेथ हो गई तो ये जो बहुणा साहब है इन्होंने चीज शुरू की तो लोगों सही नहीं है, हम हर आदमी को संस्टेनेबल लाइफ स्टाइल के हिसाब से आगे बढ़ना पड़ेगा, संस्टेनेबल मतलब ऐसा जिन्दगी आज जिये, ताकि आगे के लिए भी रिसोर्से संसाधन बचे आपने बच्चों के लिए आगे के फूचर जेनरेशन के लिए, क्योंकि आपके भी तो बच्चे होंगे ना, आगे कभी न कभी तो होंगे तो जो नैच्रल रिसोर्सेज हैं, जो हमारी प्रकृतिक संपता है वो बहुत ही कम है, बहुत स्केर्स है, अगर इसका हम इस्तेमाल सहीं से नहीं करेंगे, तो यह खतम हो जाएगा जैसे मालीज़ आपके बास पानी नहीं आता है easier तो आप क्या करते हैं बाहर से water लेकि आते है और उस पानी का आप एक-एक boond मानी आगे नहीं होगा तब क्या करेंगे तो sustainable development इसको हम कहते हैं कि सतत विकास की प्रक्रिया वो ऐसा विकास होता है जो आज की जरूरत meet the needs of the present मतला आज की जरूरत पूरी करें लेकिन ऐसी पूरी करें कि आगे की जनरेशन की के लिए जो अपलब्द संसादन है उसको compromise ना कि क्या जाए यानि कि सबकी जरूरत पूरी हो आपकी भी आपके पचास साल वालों की भी आपके आगे जो सो साल में बाद आएंगे उनकी भी यह world commission on environment and development 1987 की इनकी definition है जैसे farming करते हैं लोग फार्मिंग मतलब क्या होगा agriculture समझ लिए एक तरीके से लिए से अलग अलग फार्मि होती है सारी farming में आती है तो अगर हम environmental friendly तरीके इस्तमाल करें परियावरन के जो दोस्त है उस तरीके से हम उस तरीके की methods यूज करें तो होगा क्या कि हम चाहे crop पैदा कर रहे हैं कोई भी गेहूं चना कुछ भी पैदा कर रहे हैं और जो life stock है life stock मतलब होता बकरी भेर जिनक इसे तरीके के या कोई environmental friendly एको friendly तरीके यूज करें तो हम crop पैदा कर पाएंगे life stock भी पैदा कर पाएंगे जनमर भी पैदा कर पाएंगे बढ़ा पाएंगे उनको लेकिन हम परियावरन को बचा पाएंगे यानि कि हमारा environment है वो बचा रहेगा वो खतम नहीं होगा तो human हमे नहीं होगा और जो हमारा पूरा प्रकृती का जो एक चक्र है उसमें कोई खतरा नहीं होगा अगर हम chemical यूज करेंगे fertilizer पेस्टिसाइज बहुत जादा मातरा में यूज करेंगे तो इससे क्या होगा soil जमीन खराब हो जाएगी क्योंकि उसके उड़वरता खराब हो पानी में chemical से ले जाएगे और जो बायो डिवर्सिटी है इसको हम कहते है जैव विविद्दा जैव विविद्दा का मतलब होता है एक ही इलाके में आपको आदमी भी मिले जानमर भी मिले पेड़ भी मिले कीड़े भी मिले सब कुछ होना चाहिए पानी हो गया पहाड हो ग क्या है हमारी दिकते क्या हमको पेश आती है तो जो मेजर प्रॉब्लम है मतलब जो हमें हमारी जो दिकते हैं सदत विकास की प्रक्रिया में वो क्या क्या है पहली चीज़ देखिए फूड फूड खाने का क्या मतलब है अब आप देखिए कितनी सारी जमीन हम लों ने खतम क कितनी सारी जमीन, जो अब क्रॉप प्रोडक्शन के लिए यह जैने जो जमीन, यहां पर आप क्लियर देख रहे हैं कि जमीन कम हो रही है, और हर साल के हिसाब से दिखा रहा हुँ मैं, यह दिखे कि कोई एक जमीन जो फर्टाइल है उरूर जमीन है जिसमें आराम से क्रॉप या पैदावार हो सकती थी जैसे गेहू हो गया चावल हो गया अब क्या हुआ लोगों ने यहां भर बना लिए यहां पर इंडस्ट्री बन गई यहां पर कुछ और हो गया यह जमीन खराब हो गई तो इतनी जमीन बची पहले जो इतनी जमीन थी वो इतनी बची हर जगाए सही है तो हम बाकिर के लिए लैंड यूज इसका चेंज कर रहे ह हम केवल अपने आज के फाइदे के लिए चाहे हमारा municipality हो चाहे हमारा तहसील हो चाहे हमारा development authority हो चाहे सरकार हो जो भी कुछी का नाम ले लिजे वो अपने फाइदे के लिए सारा इस्तमाल कर रही है लेकिन हम यह ने सोच रहे है भई यह जो जमीन इतनी कम बची है तो इस जनो औक्सी जनो फॉस्फोराजों वो सब होना चाहिए वो तो खतम हो रहे हैं और हम जो केमिकल का दबा के इस्तिमाल कर रहे हैं वो तो पुरे सॉल को प्रेमिट्टियों खराब कर रहे हैं क्योंकि हम केमिकल फर्टिलाइजर यूज़ कर रहे हैं केमिकल को बनाया जाता है ह हम उसको बनाते हैं किसी इंडस्ट्री में और उसका ऐसा कॉंबिनेशन देते हैं कि पैदावार तो हो जाए लेकिन ये जमीनी खराब करते हैं तो ये एक बड़ी प्रॉब्लम है एक बहुत बड़ी दिक्कत है वाटर, पानी अब देखिए ये विवस्ता हर जगा आपको दिखाई देगी ये प्रिस्थिती, हर जगा आपको प्रिस्थिती इसे आपको रूबरू होना पड़ेगा क्योंकि हम चाहे कोई रिवर हो, कोई पॉंड हो कोई समुदर हो, कोई पानी का हमने कहीं नहीं छोड़ा, हमने उसको गंदा करने में पूरी जोर लगा दिये पूरी जुगत लगा दिये, आगे के समय क्या होगा, जो पानी हमारा पीने की जगा है जो क्लीन हमें पानी चाहिए बहाँ पर हम अपने गंदगी फेक रहे है, आप देख भी रहे हैं आपर कैसे गंदगी फेक ही हुई है तो जो रिवर्स है, पॉंड है नदिया है, आपके तालाब है, उन सब को हमने गंदा कर दिया, गंदगी डाल डाल के डाल डाल के तो इससे क्या होगा आगे किसा में हमें पूरे 100% जो पानी वेलेबल है इसमें मातर 3% से भी कम पानी जो है वो पानी के पीने के योग है इसमें भी 2.7% जो है ग्लेशियर है बर्फ तो खाएंगे नहीं आप तो जो कितना पड़ा 0.3% के वला आपको अवेलेबल है पानी पीने के लिए पूरे विश्व में जितना पानी है जबकि अगर आप उपर जाएं तो आपको ब्लू ये जो हमारा प्लानेट है ब्लू प्लानेट रिखता है ब्लू प्लानेट का मतलब सब कुछ नीला है पानी पानी है लेकिनों पानी में कितना है सो प्लफिशट पानी जितना बह Nie उसमें 0.3% ही है आपके लिए वेलेबल थायन रखिये उसमें भी साफ पानी कितना होगा आप सोच लिजिये तो ये गंदगी करना बंद करतो भाई फ्यूल fuel मतलब क्या होता है fuel मतलब जिससे भी energy पैदा होती है तो क्यों हम बहुत सारा लकड़ी यूज़ करते हैं लकड़ी गाओं में जाएंगे तो लकड़ी ही लकड़ी को जलाया जाता है और लकड़ी को जलाया भी जाता है घर भी बना रहे हैं बड़िया furniture भी बना रहे हैं घर को सजा रहे हैं घर बना रहे हैं लकड़ी काट रहे हैं तो इससे क्या होगा जब हम लकड़ी काट रहे हैं पेड़ काट रहे हैं पेड़ को एक पेड़ को बनने में कितना समय लगता है अगर अच्छा पेड़ की की इनके फायदे अगर मैं बताऊंगा तो पुरा पुरी जिन्दगी लग जाएगी तो जब एक्स्ट्रीम वेदर आता है ऐसा हमारा मौसम आता है जिसमें बहुत जबर्दस तरीकी से फलड आ रही है बार आ रही है कोल्ड बहुत ज़ादा हो जा रहा है हीट बहुत ज़ाद कि हमने खतम कर दी तो हमारी जिन्दगी चलो अभी ठीक चल सकती हो सकता है मैं मानता हूँ आप मज़े में रह रहे होंगे आपके बच्चों का तो सोचिए उनका क्या होगा अब एक एन्वार्मेंटरली फ्रेंडली तरीका है और इसकी चर्चा मैं सोचता हूँ मगली बार करते हैं ठीक है तब तक लिए शुक्रिया महर्वानी आपकी